हेलो दोस्तों, मैं ऋषि आनंद आप लोगों का स्वागत करता हूं मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Vedic ganit. तो दोस्तों ये quantitative aptitude by Arun Sharma solution series fifth चल रही है, ठीक है। ये पांचवी सीरीज़ है और इस सीरीज़ में आपको टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस का सॉल्यूशन देखने को मिलेगा और ये टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस का ये पार्ट थर्ड है, ठीक है। और अभी लेवल वन चल रहा है तो अभी वो कंटिन्यू है, लेवल वन अभी तक कंटिन्यू है वो। और ये मैं कौन सी बुक की करवा रहा हूँ, ये मैं ये एक बुक आती है अरुण शर्मा की, ये बुक है अरुण शर्मा के द्वारा ये लिखी गई ये बुक है Quantitative Aptitude for cat, ठीक है। तो इस बुक का आपको यहाँ पे सॉल्यूशन देखने को मिलने वाला है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 21 से लेके क्वेश्चन नंबर 30 तक के आपको यहाँ पे सॉल्यूशन देखने को मिलने वाले हैं। मतलब कितने क्वेश्चंस होंगे यहाँ पे, कुल मिला के यहाँ पे आपको 10 क्वेश्चंस के सॉल्यूशन देखने को इस वीडियो में मिलेंगे, ठीक है। बाकी एक से लेकर 20 तक के क्वेश्चन जो है ना, इससे पिछले वाले जितने भी पार्ट है, फर्स्ट और सेकंड पार्ट है, वहां पे आपको मिल जाएगा। अगर आपने नहीं देखा है तो इससे प्रीवियस वाला पार्ट देख से देख के आप वहां पे बाकी के क्वेश्चंस के सॉल्यूशन देख सकते हो। तो अभी तक के लिए यहाँ पे आपको 30 तक के क्वेश्चंस के यहाँ पे सॉल्यूशन आपको इस वीडियो में देखने को मिलने वाले हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये जो वीडियो होगा ये उनके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होगा जो ssc cgl का प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है। ssc cgl का जो प्रिपरेशन कर रहे हैं, एसएससी का कोई भी एग्जामिनेशन हो जाए या फिर सीएचएसएल हो गया या फिर सीपीओ का एग्जामिनेशन हो गया, इनमें से किसी भी एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनके लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है, ठीक है। और साथ ही साथ कोई भी जो कैट के एग्जामिनेशन प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर मैट हो गया या फिर जैट हो गया या कोई भी मैनेजमेंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन हो गया, उसका अगर वो प्रिपरेशन कर रहे हैं ना तो उनके लिए भी ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। साथ ही साथ कोई रेलवे का एग्जाम हो गया या फिर आपका बैंकिंग सेक्टर का एग्जामिनेशन हो गया, उसमें भी आपको टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस जो टॉपिक होता है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, उससे सवाल मिलते ही मिलते हैं। तो कुल मिला के ये जो टॉपिक जो है ना, ये हर एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ये बुक जो है इसी तरह के क्वेश्चंस आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिलते हैं, उसी पैटर्न में यहाँ पे सवाल है आपको। तो आप इस तरह के सवाल अगर आप प्रैक्टिस करके जाते हो एग्जामिनेशन में तो आपको वहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, आप इस तरह के सवाल को काफ़ी आसानी से हल कर पाओगे। और जैसा मैं बोल रहा हूँ इस वीडियो में आपको बहुत ही अच्छे अच्छे सवाल देखने को मिलेंगे, बहुत ही डिफरेंट तरीके के, और मैंने कोशिश किया है कि बहुत ही सिंपल तरीके से आपको उन सारे सवाल के यहाँ पे आपको सॉल्यूशन दे पाऊँ, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो का जो पीडीएफ फॉर्मेट है ना, पीडीएफ फॉर्मेट है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां से उसको डाउनलोड करके रख सकते हो अपने फ्यूचर रेफरेंस के लिए, ठीक है। या फिर मेरा जो व्हाट्सएप का जो ग्रुप है, व्हाट्सएप के ग्रुप पे भी आपको पीडीएफ शेयर हो जाता है, या फिर मेरा जो टेलीग्राम का जो ग्रुप है वहाँ पे भी आपको इसका पीडीएफ जो है शेयर हो जाता है। बाकी कोई भी वीडियो का लिंक जो है ना वहाँ पे मैं आपको शेयर कर देता हूँ, ठीक है। व्हाट्सएप वाले ग्रुप पे या फिर टेलीग्राम वाले ग्रुप पे आपको मिल जाता है। और इन दोनों का जो लिंक है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से क्लिक करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हो इन दोनों ही ग्रुप में, ठीक है। तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि इसमें जो क्वेश्चंस होंगे वो कितने सवाल होंगे, टेन क्वेश्चंस होंगे। बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने बताने की कोशिश की है और मैं आशा करता हूं कि आपको दसों क्वेश्चंस के सॉल्यूशन जो है बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएंगे। और ऐसे सवाल जब भी आपको परीक्षा में पूछे जाएंगे, किसी भी एग्जामिनेशन में अगर आपको पूछे जाएंगे, तो आप उसको बहुत ही आसानी से हल कर पाओगे, ठीक है ना। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और एक बात मैं कह दूं, आप अगर आप इस चैनल पर नए हैं, पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपको लगता है इससे आपको फ़ायदा होगा, इस वीडियो से, इस चैनल से अगर आपको फ़ायदा होगा तो इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और आपके कोई भी दोस्त हो इनमें से किसी भी एग्जामिनेशन में प्रिपरेशन करे तो उनके साथ ज़रूर से ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अगर आपको पसंद आता है तो लाइक करना भी मत भूलिएगा और अपना कमेंट जरूर दीजिएगा, अपना फीडबैक देना तो एकदम मत भूलिएगा, प्लीज़ अपना फीडबैक जरूर दें, ठीक है। चलिए देखते हैं, सवाल देखते हैं। तो दोस्तों पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। पहला सवाल क्या है, railway passenger counts the telegraph poles on the rail road as he passes them. The telegraph poles are at a distance of 50 meters. What will be his count in 4 hours if the speed of the train is 45 kilometer per hour? ठीक है, सवाल को पहले समझ लेते हैं, फिर देखते हैं क्वेश्चन कैसे हल होगा, ठीक है। क्या बोला जा रहा है कि एक रेलवे पैसेंजर जो है ना वो क्या कर रहा है, टेलीग्राफ पोल, जो पोल है उसको क्या कर रहा है, वो काउंट कर रहा है, गिन रहा है, ठीक है। और ये जो टेलीग्राफ पोल है वो कहाँ पे लगा हुआ है, आपको रेल रोड पे लगा हुआ है। जब वो रेल रोड से पास कर रहा है तो उसको टेलीग्राफ पोल्स दिख रहे हैं, उसको क्या कर रहा है, वो काउंट कर रहा है। बेचारा बैठा बैठा भी क्या करेगा, इसी तरह टाइम पास कर, वो क्या कर रहा है, वो काउंट कर रहा है, ठीक है। अब क्या देख रहा है वो कि <clears throat> वो नहीं देख रहा, मतलब एक जो टेलीग्राफ पोल जो है ना वो 50 मीटर्स के डिस्टेंस पे है। जो उन दो पोल के बीच में जो दूरी है वो कितने की आपको 50 मीटर्स की दूरी है। अब वो का क्या करता है, what will be his count, मतलब उसका काउंट क्या होगा, कितने उसने पोल गिन रखे होंगे, जबकि उसने कितने घंटे कंप्लीट कर लिए, चार घंटे में उसने कितने पोल को क्या कर लिया, उसने काउंट कर लिया। जबकि speed of the train, train की जो स्पीड है वो कितनी है, 45 किलोमीटर पर आवर है। ट्रेन की जो स्पीड है वो कितनी है, 45 किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। समझ गए सवाल को, मतलब हमें बताना है कितने पोल उसने काउंट कर लिए हैं चार घंटे के अंतराल में, जबकि उसकी ट्रेन की स्पीड कितनी है, 45 किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। समझ गए।
चलिए तो <clears throat> इसको पिक्चर के थ्रू समझ लेते हैं। ये जो इस ट्रेन में बैठा है, ठीक है, वो पैसेंजर जो इस ट्रेन में बैठा हुआ है और इस ट्रेन की स्पीड कितनी है, 45 किलोमीटर पर आवर है। समझ के बात को, कितनी है, 45 किलोमीटर पर आवर है। अब ये देखिए ये सब क्या है, ये आपका टेलीग्राफ पोल है, ठीक है, और टेलीग्राफ पोल के बीच में जो दूरी है वो कितनी की दूरी है, यहाँ पे 50 मीटर्स की दूरी है। आपस में जो दूरी है वो कितनी है, 50 मीटर्स की दूरी है, ठीक है। <coughs> सबके बीच में क्या है, बराबर की दूरी होगी, ठीक है, और वो कितने की है, 50 मीटर्स की है, ठीक है। अब क्या बोला यार, speed of the train, speed of the train कितना, 45 किलोमीटर पर आवर है, और उसने कितने देर में कितना काउंट कर लिया, 4 घंटे में कितना काउंट किया, वो यहाँ पे हमें बताना है, ठीक है। तो एक चीज तो सबसे पहले हमें ये जानना होगा, पोल जानने से पहले हमें ये चीज जानना होगा उसने कितनी दूरी तय की है। अब हम दूरी क्यों निकालना चाहते हैं, दूरी इसलिए निकालना चाहते हैं क्योंकि सब पोल के बीच में कितनी की दूरी है, 50 मीटर्स की दूरी है। तो अगर हम टोटल दूरी देख लेते हैं कि इस ट्रेन ने कितनी दूरी तय की है, उसके बाद हम लोग नंबर ऑफ पोल्स निकाल सकते हैं, ठीक है। आइए सबसे पहले हमें क्या निकालना पड़ेगा, यहाँ पे डिस्टेंस निकालना पड़ेगा। तो डिस्टेंस बराबर क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम होता है, ठीक है, ये आप लोग जानते हैं इस चीज़ को। तो स्पीड कितनी है यहाँ पे, 45 किलोमीटर पर आवर, तो यहाँ पे हमने लिख लिया 45, और टाइम कितना ले रहा है वो, टाइम ले रहा है 4 आवर्स ले रहा है, ठीक है। तो दोनों गुना कर दें तो फोर फाइव से ट्वेंटी, ये हो जाएगा आपका 180 किलोमीटर। मतलब ट्रेन ने 4 घंटे में कितनी दूरी तय की, 180 किलोमीटर, ठीक है। लेकिन एक चीज हम क्या देखते हैं कि पोल के बीच में जो दूरी है वो कितना, 50 मीटर्स की दूरी है। कितनी है, 50 मीटर्स की दूरी है, ठीक है। देख पा रहे हो ईच टू पोल्स के बीच में जो दूरी है 50 मीटर्स की है, और डिस्टेंस कितना हमारा ट्रेवल किया ट्रेन ने, 180 किलोमीटर। तो 180 किलोमीटर तक का उसने पोल क्या किया होगा, उस पैसेंजर ने गिन लिया होगा, ठीक है। तो हम यहाँ चीज, एक चीज बोल सकते हैं कि number of poles, number of poles is equal to हो जाएगा डिस्टेंस जो दूरी तय की है ट्रेन ने, और बटे में पोल के बीच की दूरी दैट इज 50। यही चीज बोल सकते हैं, नंबर ऑफ पोल्स कितना उसने काउंट कर लिया। तो डिस्टेंस उसने कितना तय किया, 180 किलोमीटर, लेकिन ये क्या आपको बीच में जो दूरी है वो कितना, 50 मीटर्स का है। तो हमको इसको किस किस में कन्वर्ट करना पड़ेगा, मीटर में। तो ये हो जाएगा 1000 से हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे इसको, और बटे में कितना आ जाएगा आपका 50, यही चीज आएगा। ये एक जीरो यहाँ से गया, एक जीरो यहाँ से गया, ये 5 से इसको काट देंगे, ये कितना हो जाएगा 20। अब इसको जब हम लोग गुना करेंगे तो ये आ जाएगा आपका 3600। मतलब उस पैसेंजर ने कितने पोल काउंट किए, उस पैसेंजर ने काउंट किए 3600 पोल्स, मतलब 3600 पोल्स उसने 4 घंटे में काउंट कर लिए। ठीक है, 4 घंटे में उसने 3600 पोल काउंट किए। तो सी ऑप्शन क्या आ जाएगा यहाँ से, करेक्ट हो जाएगा। समझ रहे मेरी बात को? ठीक है, चलिए अब अगला सवाल देखा जाए।
हाँ, तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इसको बहुत ध्यान समझिएगा। तो सवाल में क्या है, सवाल में ये है कि two trains A and B start simultaneously in the opposite direction from two points A and B, arrive at their destination 9 and 4 hours respectively after their meeting each other. At what rate does the second train B travel if the first train travels at 80 kilometer per hour? चलिए इस सवाल को समझ लिया जाए। सवाल में कह क्या रहा है, यहाँ पर बोला जा रहा है कि दो ट्रेन है, two trains A and B start simultaneously in the opposite direction from the two points A and B. A और बी से दो ट्रेनें चलती, ए और बी, ठीक है। मतलब क्या है कि ये ट्रेन ए है और ये कौन सा ट्रेन है आपका, ट्रेन बी है, और ये पॉइंट भी जो है ना, ये पॉइंट ये भी ए है और ये भी पॉइंट क्या आपका बी है। समझ रहे बात को, ठीक है, यही चीज बोल रहा है। Two points A and B, A और बी से चल रही दोनों ट्रेनें, arrive at their destination 9 hours and 4 hours respectively. देखिए ध्यान दीजिएगा बात को, यहाँ पर जो ये लाइन है इसको समझना बहुत जरूरी है। Arrive at their destinations 9 and 4 hours respectively after their meeting each other, एक दूसरे से मिलने के बाद, ठीक है, एक दूसरे से मिलने के बाद इनको जो समय लगता है अपने डेस्टिनेशन में पहुंचने के लिए वो कितना लगता है, 9 और 4 घंटे लगते। मतलब अगर सपोज कीजिए ये एक दूसरे को यहाँ पे मिल रहे हैं, ये एक दूसरे को कहाँ मिल रहे हैं, यहाँ पे मिल रहे हैं, तो ये ट्रेन तो आई आपकी इस तरह से, ठीक है, और यहाँ पे आई, और ये ट्रेन भी कुछ इस तरीके से इधर से चलते हुए आई, ठीक है, और यहाँ पर मिली, ठीक है, ये एक दूसरे से मिल लिए, और मिलने के बाद, मिलने के बाद ये ट्रेन कुछ अपने डेस्टिनेशन पे इस तरह चली गई होगी और ये ट्रेन अपने डेस्टिनेशन पे कुछ इस तरीके से चली गई होगी, ठीक है। तो इसको अपने डेस्टिनेशन पे जाने के लिए कितना समय लगा होगा, 9 आवर्स, ठीक है, और इसको अपने डेस्टिनेशन पे जाने के लिए कितना समय लगा, 4 आवर्स, ठीक है। अब क्या बोल रहा है कि at what rate the does the second train travel B travel if the first train travels at 80 kilometre per hour. पहला ट्रेन तो यही है, ठीक है, क्यों, क्योंकि बोल रहा है सेकंड ट्रेन हमारा क्या है, बी है, तो पहला ट्रेन ऑब्वियसली यहाँ पे दो ही ट्रेन है, ए और बी ही है, तो पहला ट्रेन क्या बोला जा रहा है कि हमारा ए है। फर्स्ट ट्रेन की स्पीड कितनी है, फर्स्ट ट्रेन की स्पीड है 80 किलोमीटर पर आवर, कितनी है, इस 80 किलोमीटर पर आवर। और हमसे क्या पूछ रहा है कि सेकंड वाले ट्रेन की स्पीड क्या होगी, ये हमें आप कैलकुलेट करके बताओ। तो इसको हमने मान लिया है कितना, एस किलोमीटर पर आवर, कितना माना हमने इसको, एस किलोमीटर पर आवर, ठीक है। अगर हम बोलते हैं इसकी स्पीड कितनी है, एस ए है, और इसकी स्पीड मान के चलते अगर हम एस बी है तो यहाँ पे एक फॉर्मूला होता है, और इसका अगर टाइम अगर पहुंचने का आपको टी बी और इसका टाइम पहुंचने का अगर मैंने बोल दिया टी ए, तो एक फॉर्मूला होता है, वो फॉर्मूला क्या होता है यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा।
एस ए बटे में S B is equal to root under T B बटे में टी ए, ठीक है। रूट अंडर क्या हो जाएगा, टी बी बटे में टी ए। क्यों? क्योंकि ये मिलने के बाद इतना इतना समय ले रहा है। तो एस ए, एस ए कितना हो जाएगा आपका 80 किलोमीटर पर आवर, और एस बी, एस बी इसी तरह लिख लिया हमने, ठीक है। और रूट अंडर टी बी कितना हो जाएगा, टी बी कितना हो जाएगा आपका फोर, फोर आवर हो जाएगा, और टी ए, टी ए कितना हमारा 9 आवर है, है ना भाई, ठीक है। इसका टाइम कितना है, 9 आवर्स है, और ये वाले का टाइम कितना, बी वाले का टाइम कितना, 4 आवर्स है, ठीक है। तो रूट के अंडर ये दोनों आ जाएंगे, ठीक है ना। अब यहाँ से हो जाएगा 80 बटे में S B is equal to 2 बटे में कितना हो जाएगा यहाँ पे 3, ठीक है। ये हो जाएगा आपका कितना 40, ठीक है। और एस बी कितना हो जाएगा, एस बी हो जाएगा आपका 120 किलोमीटर पर आवर। तो speed of the train B, second train का स्पीड कितना हो जाएगा आपका 120 किलोमीटर पर आवर। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाना चाहिए हमारा, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, ठीक है। बढ़ते अपना अगला सवाल देखा जाए। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है। अगला सवाल क्या है, Vinay fires 2 bullets from the same place at an interval of 12 minutes, but Raju sitting in a train approaching the place hears the second, uh, report, second bullet, second bullet 11 minutes 30 seconds after the first. What is the approximate speed of train if the sound travels at a speed of 330 meter per second? ठीक है, देखिए यहाँ पे चलिए सवाल को समझ लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये भी। इसका कंसेप्ट अपना क्लियर कर लीजिए जिससे आपको एग्जामिनेशन में फिर दिक्कत नहीं आएगी। ये भी सवाल अक्सर पूछा जाता है एग्जामिनेशन में, बहुत कंसेप्चुअल क्वेश्चन है ये। देखिए यहाँ पर क्या बोला है, विनय जो है ना दो गोलियां फायर करता है, दो बुलेट्स क्या करता है फायर करता है सेम प्लेस पे। समझने वाली बात है कहाँ पे, सेम प्लेस पे, ठीक है। At an interval of 12 minutes, 12 minute के अंतराल पे। बट राजू, राजू जो है कि ट्रेन में बैठा हुआ है और उस प्लेस पे पहुंच रहा है। किधर पहुंच रहा है, जहां से गोलियां दागी जा रही है, जहां से गोलियां छोड़ी जा रही है, बुलेट चलाई जा रही है, ठीक है, उस प्लेस पे पहुंच रहा है, ठीक है। तो वो जो साउंड हियर करता है, जो सेकंड साउंड, जो पहला साउंड उसने सुना, उसके बाद जो सेकंड साउंड सुना, उन दोनों के बीच में जो समय का अंतराल हो जाता है वो कितना हो जाता है, 11 मिनट्स 30 सेकेंड्स, इतने के गैप पे वो सुनता है। अब बोला जा रहा है कि ट्रेन की अप्रॉक्सीमेटली स्पीड क्या होगी अगर साउंड की स्पीड अगर हम लेके चल रहे हैं कितना, 330 मीटर पर सेकंड, कितना लेके चल रहे हैं, 330 मीटर पर सेकंड। समझ गए सवाल को। अब देखिए भाई साहब, ये आपके विनय जी हैं, ये कौन है हमारे, विनय जी हैं। समझिए, बहुत कंसेप्चुअल क्वेश्चन है। इन्होंने एक पहले गोली दागी, ठीक है, फिर इन्होंने दूसरी गोली दागी, दोनों गोलियों के बीच में कितना का अंतराल था, दोनों गोलियों के बीच में अंतराल था 12 मिनट का। लेकिन राजू, राजू भाई साहब यहाँ पे बैठे हुए हैं, ठीक है, राजू भाई साहब यहाँ बैठे हुए। पहली जब उसने गोली दागी यहाँ से, तो राजू जी ने यहाँ पे सुन लिया, राजू जी ने यहाँ सुन लिया। ट्रेन आपकी मूव कर रही है किस साइड में, ट्रेन आपकी इस साइड में मूव कर रही है, ठीक है, किसके डायरेक्शन में, जहाँ से विनय भाई साहब हमारे गोली दाग रहे हैं उसी डायरेक्शन में हमारा क्या कर रहा है आपका ट्रेन मूव कर रहा है। राजू भाई साहब उसी ट्रेन में बैठे हुए हैं और वो ट्रेन जो है वो विनय के ही डायरेक्शन में मूव कर रहा है, ठीक है। तो अगर मान लीजिए पहली अगर गोली दागी जाती, बहुत ध्यान समझिएगा इस चीज को, पहली जब गोली दागी जाती है तो ट्रेन समहाउ यहाँ पर है, कहाँ पर है, इस जगह पे, ठीक है, समहाउ यहाँ पर है, ठीक है। जब 12 मिनट के बाद जब उसने फिर से गोली दागी तो ट्रेन तो भाई साहब खड़ा नहीं है, ट्रेन मूव कर रहा है उसी डायरेक्शन। यहाँ पे क्वेश्चन में ये चीज लिख रखा गया, तो ये ट्रेन यहाँ तक पहुँच जाएगा। जब 12 मिनट के बाद इसने दागा, जब कोई फिर से दूसरी गोली जब उसने दागी, बुलेट छोड़ी, तो ट्रेन हमारा कहाँ चल के आ गया, यहाँ पे चल के आ गया। ट्रेन कहाँ पे चल के आ गया, इस जगह पे चल के आ गया। अब मैं बोलता हूँ कि ट्रेन की जो स्पीड है वो आपको के, ठीक है, कितना है, के है, इसकी स्पीड कितनी है, के है, ठीक है, समझ रहे बात को, ट्रेन की स्पीड कितनी है, के है, ठीक है। तो जब ट्रेन की स्पीड कितनी है तो एक चीज यहाँ पे ध्यान समझ, ध्यान से समझना, पहले इसने जब गोली दागी तो राजू यहाँ पर बैठा हुआ था ट्रेन में, तो उसने सुन लिया और ट्रेन मूव किया फिर से 12 मिनट यहाँ तक मूव करके आ गया, ठीक है। फिर से इसने 12 मिनट के बाद फिर से दागी तो ट्रेन, राजू कब सुनता है उसको, 11 मिनट 30 सेकंड। कितने देर बाद सुनता है उसको, 11 मिनट्स 30 सेकंड। तो ट्रेन ने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया होगा, ट्रेन ने यही डिस्टेंस ट्रैवल किया होगा ना, इसी समय में ट्रैवल किया होगा 11 मिनट्स 30 सेकंड्स में, ठीक है। ट्रेन ने इतना ही समय ट्रैवल किया होगा, तो यहाँ पे डिस्टेंस बराबर कितना हो जाएगा, ये जो डिस्टेंस होगा वो डिस्टेंस बराबर कितना हो जाएगा, के इंटू स्पीड कितना है, के है, 11 मिनट्स 30 सेकेंड। तो इसको मैं 11 मिनट्स 30 सेकेंड कुछ इस तरह लिख सकता हूँ, के इंटू 11.5 मिनट्स लिख सकता हूँ ना, इतना डिस्टेंस इसने ट्रैवल किया, क्लियर है बात, ठीक है। और यहाँ पे ट्रेन पहुँच गई, तो इसका मतलब क्या है, जब उसने गोली दूसरी वाली दागी तो साउंड जो है सिर्फ यहाँ से लेके यहाँ तक ही ट्रैवल कर पाए, इस पॉइंट तक ही ट्रैवल कर पाए, जबकि राजू ने उसी टाइम सुन लिया। तो समझिएगा बात को, जब उसने दूसरी गोली दागी तब ट्रेन यहाँ पे पहुँच चुका था, तो साउंड जो है, गोली का जो साउंड है, बुलेट का जो साउंड है, सिर्फ वहाँ से लेके यहीं तक ट्रैवल कर पाया, और यहाँ पे राजू पहुँच चुका था, 11.5 मिनट्स में पहुँच गया था, तो उस टाइम उसने सुना, ठीक है, 11.5 मिनट्स में उसने वो उतना सुना, मतलब गोली जो है कितना डिस्टेंस ट्रैवल नहीं कर पाई, वो गोली भी इतना ही डिस्टेंस ट्रैवल नहीं कर पाई, ठीक है, गोली भी इतना ही डिस्टेंस क्या कर पाई, नहीं ट्रैवल कर पाई। मतलब कितना टाइम उसके पास बच गया, कितना समय वो ट्रैवल नहीं कर पाई, 0.5 मिनट्स वो ट्रैवल नहीं कर पाए, 0.5 मिनट्स वाला डिस्टेंस वो ट्रैवल नहीं कर पाए। मतलब ये जो दूरी होगा यहाँ से लेके यहाँ तक का जो दूरी होगा वो बुलेट के लिए भी कॉमन होगा और राजू के लिए भी कॉमन होगा। ठीक है, बुलेट के लिए भी कॉमन होगा और राजू के लिए भी कॉमन होगा। तो ये दूरी कितना हो सकता है, ये दूरी यही होगा ना 330 मीटर्स पर सेकेंड। स्पीड, साउंड का स्पीड कितना है 330 मीटर पर सेकेंड, और कितना समय हो जाएगा आपका 0.5 मिनट, कितना हो जाएगा 0.5 मिनट्स हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक? और ये किसके बराबर हो जाएगा, के इंटू 11.5 मिनट्स, इसी के बराबर हो जाएगा। ठीक है, अब चलिए यहाँ से इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो 330 इंटू फाइव बटे में कितना हो जाएगा यहाँ पे 10 is equal to K into eleven point five यहाँ से हटा लेते हैं और 10 नीचे हो जाएगा, ये दोनों कैंसिल आउट हो गया। तो के बराबर कितना हो जाएगा, के बराबर हो जाएगा आपका 330 इंटू फाइव और बटे में कितना हो जाएगा 115। ठीक है, 5 से इसको डिवाइड कर लेते हैं तो ये पाँच दूना दस हो जाएगा, पाँच दिया पंद्रह हो जाएगा, ये आ जाएगा आपका 330 बटे में 23 किलोमीटर पर आवर। मतलब ट्रेन की स्पीड कितनी है 330 किलो बटे में 23 किलोमीटर पर आवर। तो देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन सही है हमारा, सी ऑप्शन क्या है यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर नहीं समझ में आया तो इसको फिर से रिपीट करके देखिए, क्योंकि ऐसे सवाल पूछे जाते हैं और इम्पोर्टेंट भी है, इसको भी स्टार मार्क कर लो और बहुत ही कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, इसको ध्यान से इस तरीके से सॉल्व करोगे, रटने की जरूरत नहीं है। इस तरह से सॉल्व करोगे तो कभी भी एग्जामिनेशन में कंफ्यूज नहीं करोगे। इसका फॉर्मूला बहुत सारे बुक में दे रखा गया है, तो फॉर्मूला पे जाने की जरूरत नहीं है। हो सकता है आप एग्जामिनेशन में प्रेशर में आ, वो फॉर्मूला भूल जाओ। मैं फॉर्मूला पे ज़्यादा जाता नहीं हूँ, आप आ, देख रहे होगे वीडियो को, तो फॉर्मूला नहीं, कंसेप्ट क्लियर करता हूँ। कंसेप्ट क्लियर रहेगा तो आपके एग्जामिनेशन में वो चीज़ अप्लाई हो जाता है, लेकिन फॉर्मूला अप्लाई नहीं हो पाता। इतने सारे फॉर्मूला आप नहीं रट सकते हो, कुछ चीज़ें रट के जा सकते हो, हर चीज़ रटा नहीं जा सकता। तो हर चीज़ को रटने की जरूरत नहीं है, समझो, समझोगे तो हर चीज़ एग्जामिनेशन में आपका अप्लाई हो जाएगा। ठीक है, चलिए बढ़ा जाए, अब अगला सवाल देखते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, ये भी काफ़ी अच्छा सवाल है, ये सवाल भी अक्सर एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। ठीक है, तो देखो सवाल में क्या बोला जा रहा है कि a car driver driving in a fog passes a pedestrian who was walking at the rate of 2 kilometer per hour in the same direction. The pedestri-, pedestrian, uh, could see the car for, uh, 6 minutes and it was visible to him up to a distance of 0.6 kilometer. What was the speed of the car?
ठीक है, देखिए यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि एक कार ड्राइवर है, वो फॉग में गाड़ी चला रहा है, ठीक है, कार ड्राइव कर रहा है किसमें, फॉग में। फॉग का मतलब आप समझते हो कि धुंध में, ठीक है, धुंध में वो क्या चला रहा है, गाड़ी ड्राइव कर रहा है, ठीक है। पासेस ए पेडिस्ट्रियन, पेडिस्ट्रियन वही होता है जो फुटपाथ पे आपका चलते रहते हैं, ठीक है, जैसे ये क्या आपका पेडिस्ट्रियन है, who was walking at the rate of 2 kilometre per hour, तो इसकी स्पीड कितनी है यहाँ पे, 2 kilometre per hour, 2 kilometre per hour की स्पीड से वो क्या कर रहा है, चल रहा है, वॉक कर रहा है, ठीक है, सेम डायरेक्शन, मतलब कार भी इसी डायरेक्शन में चल रही है और पेडिस्ट्रियन भी इसी डायरेक्शन में चल रहा है, ठीक है। अब क्या देख रहा है कि pedestrian could see the car 6 minutes, 6 minute तक वो देख पाता है, ध्यान से समझिएगा इस चीज को, 6 मिनट तक वो देख पाता है और वो कितनी दूरी तक देख पाता है, 0.6 किलोमीटर तक ही वो देख पाता है, मतलब धुंध में क्या हो जाता है फिर उसके बाद ओझल हो जाता है, ठीक है, समझ रहे हैं मेरी बात को। देखिए यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, 0.6 किलोमीटर तक वो देख पाता है, ठीक है, 6 मिनट तक ही गाड़ी उसको दिखती है, ठीक है, और उसकी स्पीड कितनी है, 2 किलोमीटर पर आवर की स्पीड है। तो हमने निकालना क्या है, what is the speed of the car, car की स्पीड निकालनी, कार की स्पीड मैंने क्या मान लिया, एस किलोमीटर पर आवर मान लिया, ठीक है, एस किलोमीटर पर आवर है। समझ के बात को, देखिए ये धुंध में सिर्फ 6 मिनट तक देख पाता और 0.6 किलोमीटर की दूरी तक देख पाता। मतलब क्या है कि उसके अगर मान लो बैक से अगर गाड़ी आ रही है, उसके सामने से होते हुए, समझिएगा इस चीज को, सामने से होते हुए, और कार यहाँ पे आपकी पहुंच गई, कार कहाँ पे पहुंच गई, इस जगह पे कार आपकी पहुंच गई, ठीक है। और ये कार को कितनी दूरी तक देख पाता है, ये कार को देख पाता आपको 0.6 किलोमीटर की दूरी तक देख पाता, मतलब इसी दूरी तक कार को क्या कर पा रहा है, ये देख पा रहा है। और कितने मिनट तक देख पाता है, ये 6 मिनट तक ही देख पाता है, ठीक है। मतलब क्या है कि डिस्टेंस कितना हो जाएगा, distance is equal to speed into time होता है, ठीक है। तो डिस्टेंस कित-, डिस्टेंस इज इक्वल टू क्या होता है, स्पीड इनटू टाइम, ठीक है। तो कितनी दूरी तक देख पा रहा है वो, 0.6 किलोमीटर तक ही देख पा रहा है, ठीक है। स्पीड कितनी है, स्पीड इसकी है 2 किलोमीटर पर आवर और इसकी कितनी है कार की, एस किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। और दोनों एक ही डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, तो यहाँ पे क्या लेंगे हम लोग, रिलेटिव स्पीड लेंगे, तो कितना लिख लेंगे, एस माइनस टू लिख लेंगे ना। और टाइम कितना ले रहा है, ये 6 मिनट तक ही बेचारा देख पाता है क्योंकि धुंध है इसलिए, ठीक है, 6 मिनट तक ही देख पा रहे हैं भाई साहब, ठीक है। तो ये इसको मैं लिख सकता हूँ सिक्स बटे में टेन लिख सकता हूँ ना, और यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ, एस माइनस टू। अच्छा मैं इसको, ये 6 मिनट में है और ये जो स्पीड हमारे जो दे रखा गया था वो किलोमीटर पर आवर में था, तो इसको भी आवर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो सिक्स बटे में कितना लिख लेंगे, 60, यही चीज़ लिखेंगे ना, तो ये आ जाएगा आपका 10 हो जाएगा और ये दस दस यहाँ से चला जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका six is equal to S minus two, तो एस बराबर कितना हो जाएगा, 8 किलोमीटर पर आवर। मतलब जो कार की स्पीड थी वो कितनी है, 8 किलोमीटर पर आवर। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, ठीक है। बढ़ते अपना अगला सवाल देखा जाए।
हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, ये भी सवाल काफी अच्छा सवाल है, चलिए इसको भी देख लेते हैं। यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि Harsh and Vijay moves towards Hosur starting from I M Bangalore at a speed of 40 kilometre per hour and 60 kilometre per hour respectively. ठीक है, if Vijay reaches Hosur 200 minutes earlier than Harsh, what is the distance between I M Bangalore and Hosur. ठीक है, देखिए यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि हर्ष और विजय दो लोग हैं जो कि I am Bangalore से होसर जा रहे हैं एट ए स्पीड ऑफ कितना 40 kilometre per hour and 60 kilometre per hour क्रमशः। ठीक है, मतलब हर्ष की स्पीड कितनी है 40 किलोमीटर पर आवर है और जो विजय की स्पीड है वो कितनी है 60 किलोमीटर पर आवर है। ठीक है, अब क्या बोल रहा है कि विजय जो है वो होसर पहुंच जाता है हर्ष से पहले, कितने पहले पहुंचता है 200 मिनट पहले पहुंच जाता है। ठीक है, अब पूछा जा रहा है कि I am से ले बैंगलोर से लेकर होसर की स्पीड डिस्टेंस कितनी, ये हमें आप बताएं। तो अगर मैं बोलता हूँ ये जो प्लेस है ना वो आपका हो गया आई I am, ठीक है, और ये जो प्लेस हो गया वो आपका हो गया होसर। ठीक है, और इन दोनों के बीच की दूरी जो है आपको कितना है डिस्टेंस डी है, हमने कितना बोल दिया डी है। ठीक है, और ये जो है ये आपका हर्ष है और ये कौन है, ये आपको विजय भाई साहब है। ठीक है, हर्ष की जो स्पीड है वो कितनी बोली जा रही है यहाँ पे 40 किलोमीटर पर आवर है। कितनी स्पीड है 40 किलोमीटर पर आवर है। और जो विजय की स्पीड है वो कितनी बोली जा रही है यहाँ पे 60 किलोमीटर पर आवर है। ठीक है, अब क्या बोल रहा है कि विजय जो है ना 200 मिनट अर्लियर पहुंच जाता, मतलब अगर हर्ष को अगर टाइम टी लगता है, समझिएगा बात को, अगर हर्ष को टाइम टी लगता है तो विजय को कितना टाइम लग जाएगा, विजय को टाइम लग जाएगा टी माइनस टू हंड्रेड। कितना समय लग जाएगा टी माइनस टू हंड्रेड। ठीक है, अब बोल रहा है कि डी का हमें मान ज्ञात करना, तो डी इज इक्वल टू क्या होगा, ये चीज हमें यहाँ पे पूछा जा रहा है। अगर मैं इसका देखता हूँ डिस्टेंस, अगर मैं हर्ष की निकालने की कोशिश करता हूँ डिस्टेंस, तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ डी, ठीक है, अगर टी मैं निकालता हूँ, सपोज करो टी अगर मैं निकालता हूँ तो डी बटे में क्या लिखेंगे स्पीड, ठीक है, इज इक्वल टू कितना हो जाएगा टी हो जाएगा। ये क्या हो गया हमारा पहला इक्वेशन हो गया, समझिएगा बात को, ठीक है। और अगर मैं विजय की निकालना चाहता हूँ तो विजय का मैं कैसे निकाल सकता हूँ, डी बटे में स्पीड कितनी इसकी 60 किलोमीटर पर आवर है, ठीक है, और इसको 200 मिनट क्या लग रहा है, कम लग रहा है, टी माइनस टू हंड्रेड, ठीक है। टी से हर्ष से उसको 200 मिनट कम लग रहा है ना, क्योंकि इसकी स्पीड ज़्यादा है। ये कौन सा हो जाएगा आपका दूसरा इक्वेशन, कौन सा इक्वेशन हो गया, दूसरा इक्वेशन हो गया। अब मैं काम करता हूँ, फर्स्ट माइनस क्या कर देता हूँ सेकंड, समझिएगा इस चीज़ को, फर्स्ट माइनस क्या कर दिया सेकंड कर दिया, तो डी बटे में कितना हो जाएगा 40 और माइनस हो जाएगा डी बटे में 60 is equal to T minus, और ये वाला टी हो जाएगा और प्लस में कितना लिख लेंगे 200, यही लिखेंगे। ये दोनों क्या हो गया आपका कैंसिल आउट हो गया, ये दोनों क्या हो गया आपका कैंसिल आउट हो गया, तो ये कितना आ जाएगा आपका डी बटे में कितना लिख लेंगे 40 और यहाँ पे आ जाएगा माइनस डी बटे में हो जाएगा आपका सिक्सटी इज इक्वल टू, और एक बात ध्यान देना, ये 200 क्या था आपका मिनट में था, तो इसको हम लोग क्या करना पड़ेगा, आवर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो इसको कर लेंगे 60, ठीक है। अब इसका चलिए एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम ले लेंगे तो मैं इसको लिख सकता हूँ sixty D minus forty D और बटे में कितना लिख लेंगे फोर्टी इंटू सिक्सटी, ठीक है, इज इक्वल टू यहाँ पे एक जीरो यहाँ पे कैंसिल आउट हो गया, और यहाँ पे लिख सकते हैं, अ, टेन बटे में थ्री, टू से भी डिवाइड कर दिया हमने, और यहाँ पे लिख लेंगे हम लोग कितना हो जाएगा ट्वेंटी डी हो जाएगा, और बटे में हो जाएगा आपका forty into sixty is equal to ten बटे में थ्री, ठीक है। ये कर लेते हैं यहाँ से, ये दो से चला गया, ठीक है, और एक सौ बीस हो जाएगा, यहाँ से आ जाएगा आपका, अ, ठीक है, और ये तीन से ये डिवाइड हो जाएगा, ये हो जाएगा ट्वेंटी, ठीक है, तो डी बराबर हो जाएगा आपका टू टू ज़ा फोर, that is four hundred kilometre. मतलब कितनी दूरी है आई एम बैंगलोर से होसर की जो दूरी है वो कितनी है, फोर हंड्रेड किलोमीटर है, ठीक है। तो कितनी क्या हो जाएगा इसका जवाब, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अब अगला सवाल देख लेते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है। अगला सवाल क्या है, a journey of 192 kilometre takes 2 hours less by a fast train than by a slow train. If the average speed of the slow train be 16 kilometer per hour less than that of the fast train, what is the average speed of the fast train? ठीक है, देखिए यहाँ पर दो तरह के ट्रेन है, ठीक है, समझ लीजिए सवाल को। एक तो ट्रेन है आपका स्लो ट्रेन है और एक कौन सा आपका फास्ट ट्रेन है। अब बोल क्या रहा है यहाँ पे सवाल में कि एक जर्नी है जो कि एक सौ बानवे किलोमीटर है, जिसमें दो घंटे कम लगते लेता है fast train than a slow train. मतलब फास्ट ट्रेन जो है ना वो दो घंटे कम लेता है स्लो ट्रेन के मुकाबले, ऑब्वियसली, ठीक है, एक सौ बिरानवे किलोमीटर की दूरी में। अब क्या बोल रहा है कि स्लो ट्रेन का जो स्पीड है वो 16 kilometre per hour less than the fast train है। अगर मैं बोलता हूँ फास्ट ट्रेन जो है ये है आपका, ये वाला जो आपका फास्ट ट्रेन है, अगर ऊपर वाले को मैं बोलता हूँ ये फास्ट ट्रेन है, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं फास्ट ट्रेन, और इसको क्या बोल देते हैं हम लोग स्लो ट्रेन है, ठीक है, नीचे वाले क्या बोलते हैं स्लो ट्रेन है। और ये कितनी दूरी तय कर रहे हैं आपको 192 किलोमीटर की दूरी तय कर रहे हैं, कितना 192 किलोमीटर की दूरी तय कर रहे हैं, ठीक है। अब क्या बोल रहा है कि फास्ट ट्रेन की जो स्पीड है ना उससे 16 किलोमीटर पर आवर स्पीड जो है वो स्लो ट्रेन की कम है। तो अगर मैं बोलता हूँ इसका स्पीड एस है तो इसका कितना हो जाएगा S minus sixteen, X minus sixteen kilometre per hour हो जाएगा, less than that of the fast train, ठीक है। What is the average speed of the fast train, ठीक है। और एक चीज है कि ये दो घंटे कम लेता है, मतलब अगर ये टी टाइम लेता है, सपोज कीजिए ये कितना लेता है टी टाइम लेता है, तो ये कितना लेगा टी माइनस टू, यही चीज लेगा, टी माइनस कितना ले लेगा टू ले लेगा, यही चीज ले लेगा ना। चलिए अब इक्वेशन बना लेते हैं। अगर मैं इक्वेशन बनाता हूँ तो मैं यहाँ पे ये लिख सकता हूँ वन नाइन्टी टू बटे में एस is equal to T minus two, यही चीज़ होगा। और इसकी मैं इक्वेशन निकालता हूँ स्लो ट्रेन की, तो ये क्या हो जाएगा आपका 192 बटे में एस माइनस सोलह इज इक्वल टू कितना लिख लेंगे हम लोग टी, ठीक है। तो हमारे पास दो इक्वेशन निकल के आ गई, ये हो गया आपका फर्स्ट और ये क्या हो गया आपका सेकंड, ठीक है। अगर मैं करता हूँ यहाँ पे सेकंड माइनस क्या कर दिया हमने यहाँ पे फर्स्ट कर दिया, तो ये आ जाएगा आपका 192 बटे में एस माइनस सिक्सटीन और ये आ जाएगा आपका माइनस वन नाइन्टी टू बटे में S is equal to T minus T plus two. तो टी टी क्या हो गया आपका कैंसिल आउट हो गया और यहाँ पे आ जाएगा आपका 192 बटे में एस माइनस सोलह माइनस वन नाइन्टी टू बटे में एस इज इक्वल टू हो जाएगा टू, ठीक है। तो ये इक्वेशन हमारे यहाँ पे निकल के आ गया, ठीक है। तो हमने करना क्या है, तो इस सवाल में करना यही है कि हमें ऑप्शन के थ्रू जाना है। कैसे जाना है हमें, ऑप्शन के थ्रू जाना है, ठीक है। तो एक एक करके ऑप्शन लेके देखते हैं और उसको यहाँ पे पुट करते हैं, फिर हमारा जो जवाब आएगा वही क्या हो जाएगा, हमारा सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो एक एक करके जब ऑप्शन लेंगे, जैसे सपोज करो मैं पहला वाला ऑप्शन लेता हूँ बत्तीस किलोमीटर पर आवर, एस की वैल्यू कितनी होगी बत्तीस किलोमीटर पर आवर होगी अगर सपोज करो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या लिखूंगा 192 और बटे में कितना हो जाएगा बत्तीस माइनस सोलह, that is यहाँ पर कितना लिखेंगे सोलह, ठीक है। और माइनस कितना हो जाएगा 192 बटे में कितना लिखेंगे बत्तीस, ठीक है। यही चीज लिखेंगे, एल एच एस ले रहे हैं हम लोग, L H S is equal to क्या करना है हमें आर एच एस करना है। वैसे अगर सॉल्व करोगे इसका एलसीएम लेके तो आपका क्या आ जाएगा क्वाड्रेटिक आ जाएगा, तो क्वाड्रेटिक आ जाएगा तो वो गड़बड़ हो जाएगा। तो चलिए इसको डिवाइड कर लेते हैं, कितना से चला जाएगा सोलह एकम सोलह, सोलह दूना बत्तीस, ठीक है। और ये कितने से चला जाएगा आपका, ये चला जाएगा आपका छः से चला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर कितना आ गया आपका, ये, ये आपका आ गया यहाँ पे छः आ गया, जो कि आपका आर एच एस के बराबर नहीं है। तो इसका मतलब बत्तीस किलोमीटर पर आवर भी क्या हो जाएगा आपका रॉन्ग हो गया, ठीक है। इसी तरह से सबको क्या करना है हमें चेक करना है। तो चलो एक बार मैं जो इसमें सही उत्तर है आपको 48 किलोमीटर पर आवर है, ये वाला चेक करके देखते हैं। तो 192 बटे में क्या लिख लेंगे one forty eight minus sixteen, that is कितना आ जाएगा आपका ये 32 और माइनस कितना हो जाएगा 192 बटे में कितना लिख लेंगे हम लोग यहाँ पे 48, ठीक है। और इसको चलो हम डिवाइड कर देते हैं, तो इसको जब हम डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा आपका कितना सिक्स और यहाँ पर ये आ जाएगा आपका, यहाँ पर आ जाएगा फोर, ठीक है। फोर्टी एट फोर से डिवाइड हो जाएगा और सिक्स माइनस फोर कितना होता है टू होता है। तो एल एच एस भी हमारा टू आ गया और आर एच एस भी हमारा क्या है टू है। तो इसका मतलब कौन सा उत्तर सही हो जाएगा हमारा यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। मतलब के एस इज इक्वल टू कितना हो जाएगा forty eight kilometre per hour, faster train की जो एवरेज स्पीड हो जाएगी forty eight kilometre per hour हो जाएगी, ठीक है। चलिए अब अगला सवाल देख लेते हैं।
हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर। अगला सवाल क्या है, a passenger train takes 2 hour less for a journey of 300 kilometre if its speed is increased by 5 kilometre per hour over its usual speed, find the usual speed. ठीक है, देखो ये सवाल में क्या बोला जा रहा है कि एक पैसेंजर ट्रेन है ना, वो 2 घंटे कम लेती है। कितना किलोमीटर का जर्नी तय करने में, 300 किलोमीटर का जर्नी को तय करने में 2 घंटे कम लेती है। अगर उसकी स्पीड को हम लोग कितने से बढ़ा दें, उसकी स्पीड को 5 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से बढ़ा दें, उसको यूजुअल स्पीड से, किससे, यूजुअल स्पीड से, तो हमें बताइए उसका यूजुअल स्पीड क्या है, क्या है उसका यूजुअल स्पीड क्या होगा, ये चीज़ हमसे यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो देखो यहाँ पे दो केसेस हैं। तो केस फर्स्ट है, ऊपर हम लोग केस फर्स्ट इसका नॉर्मल लेते, यूजुअल स्पीड वाला लेते। अगर वो यूजुअल स्पीड से चलता है तो अगर मैं बोलता हूँ उसका कितना 300 किलोमीटर का जर्नी का यहाँ पे देखा जा रहा है, तो 300 बटे में उसको यूजुअल स्पीड एस है, तो उसको टाइम कितना लगेगा, टी लगेगा। ठीक है, यही चीज़ हो जाएगा। ठीक है, अब हम लोग देख लेते हैं केस सेकंड। ठीक है, केस सेकंड में देखते हैं। केस सेकंड में ये हो रहा है कि दूरी तो वही है 300 किलोमीटर है, लेकिन उसकी स्पीड को उसने कितने से बढ़ा दी, 5 से बढ़ा दी, 5 किलोमीटर पर आवर से। तो उसको समय कितना लग जाता है, टी माइनस टू। कितना समय लगता है, टी माइनस टू लग जाता है। ये हो गया आपका पहला, और ये क्या हो गया आपका दूसरा इक्वेशन। तो हम यहाँ पे एक काम करते हैं, फर्स्ट माइनस क्या कर लेते हैं, सेकंड। ठीक है, ये हो जाएगा आपका 300 बटे में एस माइनस 300 बटे में S plus five is equal to हो जाएगा टी, और ये माइनस टू, तो यहाँ पे डायरेक्ट मैं टू लिख लेता हूँ। ठीक है, हमने करना क्या है, हमने पिछले वाले सवाल में जो किया था वही काम यहाँ पे भी हम लोग करेंगे। क्या करेंगे, ऑप्शन के थ्रू जाकर ऑप्शन पुट करेंगे और उसके बाद हम लोग क्वेश्चन को हल करेंगे। इसको सॉल्व नहीं करना, अगर सॉल्व करोगे तो क्वाड्रेटिक बन जाएगा, क्वाड्रेटिक बन जाएगा तो आपको सॉल्व करने में दिक्कत आएगी। तो आपने करना कुछ भी नहीं है, इसमें ऑप्शन पुट करके हमें L H S is equal to R H S कर देना है, और जो भी आपका ऑप्शन आएगा वही क्या हो जाएगा आपका सही उत्तर हो जाएगा। तो इसमें इसका जो है अगर मैं 25 अगर पुट करके देखता हूँ, देखिए इसका 25 अगर मैं पुट करता हूँ तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ 300 बटे में कितना लिख लेंगे 25, और यहाँ पर हो जाएगा माइनस तीन सौ बटे में कितना हो जाएगा ये 25 प्लस फाइव दैट इज थर्टी। ठीक है, तो ये हो जाएगा 1 और ये 2 और यहाँ पे कितना हो जाएगा 10, तो 12 माइनस टेन दैट इज 2। ठीक है, तो एल एच एस में हमारा कितना आ गया 2 आवर्स आ गया, और आर एच एस में भी हमारा कितना है 2 आवर्स है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाना चाहिए हमारा, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। तो हमने करना कुछ भी नहीं है, हमने करना क्या है, ऑप्शन को पुट करके चेक कर लेना है। ठीक है, चलिए अगला सवाल देख लिया जाए। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। अगला सवाल क्या है कि if Arun had walked 1 kilometre per hour faster he would have taken 10 minutes less to walk 2 kilometre, what is the Arun Arun's speed of walking. ठीक है, देखिए पिछले सवाल जैसा ये भी है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है कि अरुण जो है अगर 1 kilometre per hour faster move करता है अपनी यूजुअल स्पीड से 1 किलोमीटर पर आवर, अ, फास्टर अगर, अ, चलता है तो वो 10 मिनट क्या कर लेता है यहाँ पे लेस वॉक करेगा, कितना दो किलोमीटर की दूरी में। ठीक है, दस मिनट वो क्या लेगा, कम लेगा। What is Arun speed of walking, तो स्पीड क्या है इसकी, ये चीज़ हमसे यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो इसकी स्पीड अगर मैं मान के चलता हूँ कितना एस है, कितनी स्पीड है उसकी, एस है, दो किलोमीटर का दूरी है। चलिए इक्वेशन निकाल लेते हैं। टू बटे में उसकी स्पीड मैंने एस ले ली और वो टाइम कितना ले रहा है, टी ले रहा है। ये हो गया हमारा पहला इक्वेशन। ठीक है, और दूसरा इक्वेशन देख लेते हैं तो टू बटे में कितना हो जाएगा, आ, कितने से बढ़ा रहा है, वन किलोमीटर पर आवर से बढ़ा रहा है, तो उसको कितना समय का बचत हो जाता है, टी माइनस टेन। ठीक है, ये हो जाएगा उसका दूसरा इक्वेशन। करना कुछ भी नहीं है, फर्स्ट माइनस क्या कर देंगे यहाँ पे, सेकंड कर देंगे, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका टू बटे में एस माइनस टू बटे में कितना आ जाएगा, S plus one is equal to जाएगा टेन। ठीक है, और ये मिनट में था तो इसको करना कुछ भी नहीं है, सिक्सटी से डिवाइड कर देना है, तो ये आ जाएगा आपका जो इक्वेशन फाइनल इक्वेशन जो निकल के आएगा टू बटे में एस और माइनस टू बटे में S plus one is equal to one by क्या हो जाएगा सिक्स। ठीक है, इक्वेशन हमारा फाइनल निकल के आ गया। अब इसमें हमको इसको एलसीएम लेके इसको सॉल्व करने नहीं बैठना है, अगर बैठेंगे तो फंस जाएगा, क्वाड्रेटिक आएगा और हम लोग हो सकता है फंस जाए और हमारा गलत भी उत्तर आ सकता है। तो हमने करना क्या है यहाँ पे, हमें ऑप्शन से पुट करके L H S is equal to क्या कर देना, आर एच एस कर देना है। तो यहाँ पर चलो अगर हम पुट करते हैं, सी अगर वैल्यू पुट करते तीन, एस इज इक्वल टू अगर हम मान के चलते तीन है, यहाँ क्या लिखेंगे टू बटे में थ्री माइनस टू बटे में कितना हो जाएगा three plus one that is four. ये टू टू से क्या हो जाएगा कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा आपका टू बटे में three minus one by two, इसको सॉल्व करेंगे तो फोर माइनस थ्री और नीचे आ जाएगा आपका six that is one by six. ये हो जाएगा आपका एल एच एस और आर एच एस तो हमारा क्या हो जाएगा इक्वल हो जाएगा वन बाई सिक्स है ही, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए इस ये सवाल भी हो गया सॉल्व। अब अगला सवाल देख लेते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। इस सवाल में क्या बोला जा रहा है कि a plane left half an hour later than the scheduled time and in order to reach its destination 1500 kilometre away in time it had to increase its speed by 33.33% over its usual speed. Find the increased speed. काफ़ी अच्छा सवाल है ये, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी ध्यान से ध्यान रखिएगा इस चीज़ को भी, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि एक प्लेन जो है ना वो हाफ एन आवर मतलब उसे लेट हो जाता है, कितना half an hour, half an hour का मतलब कितना हो गया थर्टी मिनट्स लेट हो जाता है अपने शेड्यूल टाइम। जैसे मान लीजिए उसके शेड्यूल टाइम अगर नौ बजे था तो उसने शेड्यूल टाइम से आधे घंटे लेट कर दिया तो कितना हो जाएगा थर्टी मिनट्स लेट हो जाएगा, मतलब साढ़े नौ बजे उसने खुला, ठीक है, निकली वो।
तो उसको अपने डेस्टिनेशन पे पहुँचना है, जो कि कितनी दूर है वो, अ, उसका डेस्टिनेशन जो है वो है आपको 1500 किलोमीटर दूर है। 1500 किलोमीटर के डेस्टिनेशन पे उसको पहुँचना है, जिसकी वजह से समय पे पहुँचना है, शेड्यूल टाइम पे पहुँचना है, जो उसका डेस्टिनेशन पे पहुँचने का जो समय है, अगर उसको उसी समय पहुँचना है तो वो क्या करता है, अपना स्पीड को बढ़ा देता है। कितने से पायलट उस एरोप्लेन की स्पीड को बढ़ा देता है, 33.33% से इंक्रीज कर देता है। किससे? यूजुअल स्पीड से 33.33% से इंक्रीज कर देता है। तो फाइंड इट्स इंक्रीज्ड स्पीड, तो हमें बढ़ा हुआ यहाँ पे उसका क्या बताना है, स्पीड बताना है, ठीक है। अगर मैं बोलता हूँ, अगर मैं बोलता हूँ कि उसकी यूजुअल स्पीड जो है प्लेन की यूजुअल स्पीड जो है वो कितना है, एस है, मान के चलिए अगर एस है तो उसका 33.33 अगर परसेंट आप निकालोगे तो वो किसमें आ जाएगा, आपका फ्रैक्शन में आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं एक चालाकी करूँगा, क्या चालाकी करूँगा, मैंने उसका यूजुअल स्पीड को मान लिया कितना, थ्री एस, कितना मान लिया, थ्री एस। तो उसका इंक्रीज्ड स्पीड कितना हो जाएगा फिर, increased speed is equal to हो जाएगा three S plus 33.33% कितना हो जाता है, one by three into three S, यही होगा। ये थ्री थ्री कैंसिल हो गया और उसका इसकी इंक्रीज्ड स्पीड कितना हो जाएगा, फोर एस हो जाएगा। कितना हो जाएगा, फोर एस हो जाएगा, ठीक है। अब उसको 1500 किलोमीटर का डेस्टिनेशन को तय करना है और उसको कितना समय बचाना है, 30 मिनट का समय बचाना है। अगर वो अभी भी यूजुअल स्पीड से चलता है, उसको जब लेट हुआ है, अगर वो यूजुअल स्पीड से चलता है तो यहाँ पे इक्वेशन क्या निकल के आ जाएगा, 1500 बटे में three S is equal to, तो उसको कितना समय लग जाएगा यूजुअल टाइम से, 30 मिनट्स ज़्यादा लग जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर वो स्पीड को इंक्रीज कर देता है, मतलब 1500 बटे में कितना स्पीड से जाता है, अगर फोर एस के स्पीड से जाता है तो उसको टाइम कितना लगेगा, टी लगेगा, जो यूजुअल टाइम है, ठीक है। तो हमारे पास दो इक्वेशन निकल के आ गए यहाँ से, समझिएगा इस सवाल को, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। दो इक्वेशन हमारे यहाँ पे निकल के आ गए, तो हमने करना कुछ नहीं है, फर्स्ट माइनस क्या कर देंगे यहाँ पे सेकंड कर देंगे, तो ये आ जाएगा आपका 1500 बटे में थ्री एस माइनस पंद्रह सौ बटे में कितना हो जाएगा आपका यहाँ फोर एस, और यहाँ पे निकल के आ जाएगा थर्टी मिनट्स। तो थर्टी मिनट्स को हमको किसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा, आवर्स में, तो बटे में सिक्सटी कर दिया। अब यहाँ पे पंद्रह सौ बटे में एस को क्या कर लिया हमने, बाहर ले लिया, यहाँ पर आ जाएगा आपका one by three minus one by four is equal to हो जाएगा वन बाई टू, ठीक है, यही आएगा। तो पंद्रह सौ बटे में एस हो जाएगा, और यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ वन बटे में three into four is equal to कितना हो जाएगा वन बाई टू हो जाएगा। ये टू टू ज़ा क्या हो गया आपको फोर हो गया, और ये आ जाएगा सिक्स, और ये इसको मैं लिख सकता हूँ एस इज इक्वल टू हो जाएगा आपका ढाई सौ किलोमीटर पर आवर। तो एस की वैल्यू कितनी आ गई, ढाई सौ किलोमीटर पर आवर। लेकिन यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, find the increased speed, increased speed हमको निकालना है। तो इंक्रीज्ड स्पीड कितना हो जाएगा, इंक्रीज्ड स्पीड आपका है, increased speed is equal to आपका फोर एस है, तो फोर इंटू क्या कर लोगे, ढाई सौ कर दोगे, तो ये दोनों गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका यहाँ पे हज़ार किलोमीटर पर आवर। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। बहुत ही अच्छा सवाल है, इंपॉर्टेंट सवाल है ये। ठीक है, चलिए अब अगला सवाल देख लिया जाए। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है और ये इस वीडियो का अंतिम सवाल है। ठीक है, चलिए देख लेते हैं सवाल क्या है। A train moves at a constant constant speed of 120 kilometre per hour for 1 kilometre and at 40 kilometre per hour for the next 1 kilometre, what is the average speed of the train. ठीक है, क्या बोल रहा है कि एक ट्रेन जो है ना कांस्टेंट स्पीड में मूव करता है, कैसे करता है वो 120 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से मूव करता है, पहला एक किलोमीटर, फर्स्ट वन किलोमीटर। ठीक है, पहला एक किलोमीटर कैसे चलता है वो 120 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलता है। ठीक है, और दूसरा वन किलोमीटर जो है, दूसरा वन किलोमीटर जो वो कैसे चलता है आपको 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलता है। तो आपसे पूछा क्या जा रहा है, what is the average speed of the train, तो ट्रेन का एवरेज स्पीड हमें बता दिया जाए क्या होगा। ठीक है, चलिए निकालते, देखिए यहाँ पे डिस्टेंस दोनों का सेम है, वन किलोमीटर ये भी और ये भी कितना वन किलोमीटर ये भी है। तो average speed is equal to क्या हो जाएगा, average speed is equal to हो जाएगा टू इंटू पहला स्पीड कितना आपका वन ट्वेंटी और इंटू कितना हो जाएगा फोर्टी, और बटे में क्या कर लेंगे वन ट्वेंटी प्लस फोर्टी। ये फॉर्मूला मैंने इससे पहले वाले वीडियोस में करा रखा है, ऐसा सवाल था तो वहाँ पे ये फॉर्मूला बताया है कैसे आता है। ठीक है, तो ये हो जाएगा टू इंटू मैंने क्या लिख लिया यहाँ पे एक सौ बीस और ये हो जाएगा आपका चालीस और बटे में कितना हो जाएगा ये एक सौ साठ। जोड़ दिया मैंने बस और कुछ नहीं किया। ये कितने से चला जाएगा, फोर से चला जाएगा, और ये कितने से आ जाएगा आपका फोर थर्टी से आ जाएगा, और जब दोनों गुना करेंगे तो ये कितना आ जाएगा आप यहाँ पे सिक्सटी किलोमीटर पर आवर। कितना आ जाएगा इसका जवाब, एवरेज एवरेज स्पीड क्या हो जाएगा ट्रेन का सिक्सटी किलोमीटर पर आवर। तो कौन सा ऑप्शन सही है हमारा यहाँ पे, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो जैसा कि जब वीडियो शुरू हो रहा था तो मैंने आपको बताया था कि इस वीडियो का जो पीडीएफ फॉर्मेट है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा। आप चाहो तो उसको अपने फ्यूचर रेफरेंस के लिए डाउनलोड करके रख सकते हो, अदरवाइज कोई ज़रूरी नहीं है, आपको जैसे अच्छा लगता है आप वैसे कर सकते हो। ठीक है, मेरा WhatsApp group का भी लिंक नीचे है, टेलीग्राम का भी लिंक नीचे है, उससे भी आप क्लिक करके मेरे साथ जुड़ सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, आपको ये चैनल अगर लगता है आपके लिए बेनिफिशियल है, तो यार ज़रूर से ज़रूर से उसको सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर करना जितना हो सकता है।
और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना मत भूलिएगा। कमेंट आप करते हो तो उससे मुझे मोटिवेशन मिलता है और मुझे और भी अच्छे वीडियोस बनाने के मोटि मोटिवेशन मिलता है कि और भी उसको मैं अच्छा बना सकूं। ठीक है, तो अपना कमेंट देना मत भूलिएगा। ठीक है, तो एट लास्ट दोस्तों, thank you so much for watching my video and best of luck for your future.